लाइक नहीं कर रहे हैं आप, चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं आप, ऐसे भी नहीं होता है, फटाफट से कीजिए।
हेलो दोस्तों, आप सभी का VKM mathematics में स्वागत है। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और यदि ये वीडियो आपको समझ में आए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए जो जिनका UPSC सिविल सर्विसेज में जिन्होंने ऑप्शनल MATHEMATICS लिया है, है ना, उनके लिए आ, ये हम देखेंगे कि जो सिविल सर्विसेज का जो मेन एग्जाम हुआ 2023 में, उसमें जो ऑप्शनल MATHEMATICS पेपर हुआ है वो आ, किस तरीके के हैं और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं कि यदि हम बात करें टाइमिंग की तो जो आपका तीन घंटे में इस क्वेश्चन पेपर को हल करना रहेगा और यदि मैक्सिमम मार्क्स की बात करेंगे तो 250 अंक है ना, 250 अंक मिलेंगे आपको। ठीक है, इसमें आ, क्या देना देखना है कि उत्तर देने से पहले आपको ये निर्देश जो है वो पढ़ लेना है। इसमें लिखा है कि आठ प्रश्न हैं जो दो खंडों में विभाजित हैं, तो कुल कितने क्वेश्चन हैं आपके? आठ क्वेश्चन हैं जो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में छपे हुए हैं और सेक्शन खंड एक और दो मतलब सेक्शन ए और सेक्शन बी करके दिए हैं। ठीक है, इसके बाद जो उम्मीदवार है उन्हें कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर देना है। ठीक है, जो उम्मीदवार है वो उन्हें केवल पाँच प्रश्नों का उत्तर देना है और प्रश्न संख्या एक और पाँच वो अनिवार्य मतलब कंपलसरी आपको हल ही करना पड़ेगा और बाकी प्रश्न में से प्रत्येक खंड से कम से कम एक एक प्रश्न चुनकर आपको तीन प्रश्नों का उत्तर देना है। तो कितना हो गया? तीन दो पाँच, प्रत्येक खंड से एक एक क्वेश्चन का उत्तर देना है तो तीन और एक पाँच अनिवार्य है, तीन दो पाँच। और प्रत्येक प्रश्न जो है उसके आगे उसके अंक दिए गए हैं। ठीक है, और इसके बाद जो मैथ का जो क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन आपको जिस एडमिट कार्ड में हिंदी मीडियम है तो हिंदी में लिखना है, इंग्लिश में और इंग्लिश। ठीक है, और इसके बाद देखिए जो ऊपर हिंदी में लिखा है वही यहाँ क्या लिखा है, इंग्लिश में लिखा है। ठीक है, तो लिखा है please read is of the following instruction carefully before attempting questions. तो क्वेश्चन हल करने पहले आपको ये पढ़ना है। इसके बाद there are eight questions divide in two section, आठ क्वेश्चन दिए हैं आपको, दो सेक्शन में डिवाइड किए हुए हैं और सभी क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश में क्या है प्रिंट हुए हैं। इसे इसके बाद कैंडिडेट जो है उन्हें आ, सभी क्वेश्चन में से candidate has to attempt five question in all, सभी में से केवल पाँच क्वेश्चन कैंडिडेट को क्या करना है, सॉल्व करना है। इसके बाद question number five and first मतलब कि first and five are compulsory, जो पहला क्वेश्चन है पांचवा जो क्वेश्चन है वो कंपलसरी है। ठीक है, जो बचे हुए क्वेश्चन है उनमें से जितने भी क्वेश्चन है पहला और पांचवा क्या कंपलसरी है। इसके बाद तीन क्वेश्चन आपको प्रत्येक सेशन में से वो सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन देख लेते हैं, ये सारी चीज़ें निर्देश है। तो यदि हम बात करें खंड ए की, सेक्शन ए की बात, तो पहला जो क्वेश्चन है इसमें लिखा है कि let v one equal to minus one three two, v two equal minus one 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 minus three and v three equal one one nine minus five, be three vectors of the space real number R four, मतलब I R four, ठीक है। Does three minus one zero minus one belong to span v one v two v three, justify your answer. तो आपका एक वेक्टर स्पेस है, है ना, जो आपका स्पेस है, और यहाँ आपको किसी स्पेस का, और स्पेस कौन है आपका, रियल नंबर का है ना, फोर डायमेंशन का है, जिसमें जो तीन वेक्टर आपको दिए हैं, वेक्टर we one दिया है, वेक्टर we to दिया है और वेक्टर we three दिया है। आपको ये बताना है कि क्या आ, ये तीन वेक्टर दिए दिए गए हैं, और आपको बताना ये है कि ये जो वेक्टर है तीन माइनस वन है ना, three minus one zero minus one, ये आपका जो वेक्टर स्पेस है v one v two v three का स्पैन है, है ना। तो आपको स्पैन दिखाना है। इसके बाद जस्टिफाई और आंसर, और अपने आंसर क्या करना है, जस्टिफाई भी करना है, इसका ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका कहाँ से आपका जो वेक्टर स्पेस है, वेक्टर वाले प्रॉब्लम से है ना, बीएससी जो बीएससी में आप जो ने जो पढ़ा होगा है ना, वेक्टर स्पेस वगैरह। इसके बाद पहले की जो प्रॉब्लम की बात करें है ना, मैट्रिक्स का जो फर्स्ट पार्ट है ना, लीनियर एल्जेब्रा से है, है ना, ये ध्यान देना। पहला जो क्वेश्चन है पहले के ये भी लीनियर एल्जेब्रा से। इसके बाद पहले का जो बी की बात करें तो लिखा है कि T find the rank and nullity of the linear transformation T I R, ठीक है, मतलब थ्री डायमेंशन का है, R three to R three, ठीक है। Given by T X Y Z equal X plus Z X plus Y plus two Z two X plus Y plus three Z. तो ये जो आपको दिया है ट्रांसफॉर्मेशन, इसका आपको क्या करना है कि आ, इसका रैंक और नलिटी है ना, तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का रैंक निकालना है और नलिटी है ना, ये सारी चीज़ें आपको निकालना है, है ना। ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन अलजेब्रा का ये भी आपका क्वेश्चन है, और इन दोनों के लिए आपको दस दस अंक मिलेंगे। तो हमें लगता है कि जो बीएससी के जिन्होंने भी ये MATHEMATICS ऑप्शनल लिया होगा, वो उन्हें इंग्लिश में ही उन्हें है ना मीडियम चूज किया होगा, क्योंकि हिंदी में हमें लगता है सौ में से नाइन्टी फाइव परसेंट लोगों ने मतलब इंग्लिश में ही क्वेश्चन अपना मीडियम चुना होगा, इसलिए आपको इंग्लिश में सॉल्व करना आसान रहेगा जो इंग्लिश से पढ़े हैं। यदि हम पहले का सी के प्रॉब्लम करें तो इसमें बोला है कि पी और क्यू के मान निकालना है, ठीक है, जिसके लिए लिमिट आपको दिया गया है, लिमिट है ना, लिमिट दिया गया है, limit of the function x one plus P cos x minus Q sine x by x cube का क्या इसका लिमिट एग्जिस्ट करता है। Find the value of P and Q, मतलब पी और क्यू का वैल्यू निकालना है जिसके लिए लिमिट एग्जिस्ट करता है, और ये किसके बराबर है, एक के बराबर है। तो ये आपका कहाँ से क्वेश्चन है? कैलकुलस का क्वेश्चन है है ना? कहाँ कहाँ क्वेश्चन है? कैलकुलस वाला जो चैप्टर है आपने बीएससी में पढ़ा होगा, है ना? या तो ऑप्शनल वगैरह जो भी चीज़ें पढ़ा होगा वहाँ से क्वेश्चन है है ना? तो ये अब यदि पहले के डी की प्रॉब्लम करें, पहले का जो क्वेश्चन डी है उसमें examine the convergence of the integral integration zero to one log x by one plus x d x. तो ये आपका रियल एनालिसिस का जो क्वेश्चन है, रियल एनालिसिस का जो टॉपिक होगा, है ना, मैथ का तो बुक होगा, उसमें ये जो इंटीग्रेशन है, है ना, रिमान इंटीग्रेशन वगैरह आप सबने पढ़ा होगा। तो उसके बाद जो चैप्टर मतलब टॉपिक दिया होगा कन्वर्जेंस ऑफ द इंटीग्रल, तो ये वहाँ से है, है ना। तो यदि हम बात करें फर्स्ट के ई की, है ना, और ये सभी दस दस मार्क्स के हैं। इसके बाद ये देखिए जो पहले का ई क्वेश्चन है ये ज्योमेट्री का क्वेश्चन दिख रहा है, है ना। A variable plane which is at a constant distance three P from the origin O cuts the axis in the points A, B, C respectively so that the locus of the centroid of the tetrahedron OABC is, uh, 9 1 by x square plus 1 by y square plus 1 by z square equals 16 by p square. इसमें क्या बोला है कि एक वेरिएबल प्लेन है जिसकी ओरिजिन से जो डिस्टेंस है थ्री पी है और ये जो एक्सिस है एक्स वाई जेड इस ए बी सी पर क्या करता है, क्रमशः काटता है। आपको ये दिखाना है कि जो टेट्राहेड्रन का सेंट्राइड है उसका जो लोकस ये है, क्या है locus, nine one by x square plus one by y square plus one by z square equal sixteen by p square. और ये जो क्वेश्चन है ये दस अंक का है, है ना। तो देख पा रहे हैं कि जो वन ई का, अब चलिए हम क्या करते हैं कि जो टू ए का जो पहला क्वेश्चन है, है ना, if the matrix of a linear transformation from R cube to R cube relative to the basis one zero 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 one zero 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 one is one one two minus one two one zero one three, then find the matrix of T relative to the basis one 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 zero one one zero zero one. इसमें ये बोला है कि एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है जिसका थ्री डायमेंशन का जो रियल रियल स्पेस है और उसी रियल नंबर के थ्री डायमेंशन में ट्रांसफॉर्मेशन है और जिसका बेसिस दिया है वन जीरो जीरो, मतलब जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसका जो बेसिस है one zero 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 one zero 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 one है। तो आपको क्या, और इसका मैट्रिक्स भी दिया है, देखिए नीचे दिया है one one two minus one two one zero one three, इसका मैट्रिक्स दिया है। तो आपको ये निकालना है कि एक मैट्रिक्स निकालना है, है ना, जिसका बेसिस मतलब लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन ठीक है, एक मैट्रिक्स निकालना है जिसका basis one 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 zero one one zero zero one है और ये पंद्रह अंक है।
ठीक है, इसका ध्यान दीजिए। इसके बाद हम बात करें टू बी की, तो evaluate the triple integral which gives the volume of the solid enclosed between the two paraboloid paraboloids z equal five x square plus y square and z equal six minus seven x square minus y square. इसमें यह दिया है कि दो आपको पैराबोलाइड दिया गया है, है ना, ये और इन दोनों पैराबोलाइड के बीच जो ठोस होगा, है ना, जिससे इनक्लोज होगा मतलब घिरा हुआ होगा, उस ठोस के आयतन को दर्शाने वाले, मतलब जो ठोस का आयतन को क्या रिप्रेजेंट करेंगे, उसका आपको ट्रिपल इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है? ट्रिपल इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है और इसके लिए आपको पंद्रह अंक मिलेंगे यदि आपने इसे सॉल्व किया तो, है ना। तो देख पा रहे हैं कि जो दूसरा क्वेश्चन है, दूसरे का जो पहला है वो भी पंद्रह अंक का है और दूसरे का जो बी है वो भी क्या है, पंद्रह अंक का है। ठीक है, चलिए टू सी का अब हम क्या करते हैं, जो फर्स्ट वाला है उसे देख लेते हैं। So that the equation two x square plus three y square minus eight x plus six y minus twelve z plus eleven equal zero represent an elliptic paraboloid, also find its principal axis and principal planes, है ना। तो आपको ये दिखाना है कि ये जो इक्वेशन है आपको दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन वाई स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस छः वाई माइनस बारह जेड प्लस ग्यारह, ये क्या करता है कि एक इलिप्टिक पैराबोलाइड को शो करता है और इसका क्या निकालना है, प्रिंसिपल एक्सिस और प्रिंसिपल प्लेन्स भी निकालना है। ठीक है, इसका ध्यान दीजिए। अब चलिए और ये दस अंक है। अब हम टू सी का जो सेकेंड है उसे देख लेते हैं कि इसमें जो क्वेश्चन है ये बोला है कि जो प्लेन है x by A y by B plus z by C, ये एक्स एक्सिस को ए पर, वाई एक्सिस को बी पर और जेड एक्सिस को सी पर क्या करता है, काटता है, मिलता है। आपको सिद्ध करना है कि आपका इक्वेशन ऑफ the cone, कोन का इक्वेशन क्या है, है ना। आपको सिद्ध करना है कि जो कोन का इक्वेशन है जो किसी रेखा द्वारा जनरेट होता है और जो मूल बिंदु ओ से खींचा गया है वो सर्किल ए बी सी को मिलता है और उसका इक्वेशन है Y Z B by C plus C by B plus Z x C by A plus A by C plus x Y B by A plus A by B equal zero है। ठीक है, ये सिद्ध करना है। थ्री ए का हम ए क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें क्या है कि let A equal one zero zero one zero one zero one zero, ये आपको मैट्रिक्स दिया है और इसको वेरीफाई करना है कैली हैमिल्टन थियरम को इस मैट्रिक्स ए के लिए क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो ये मैट्रिक्स का प्रॉब्लम है। ऊपर वाले जो क्वेश्चन आपने दो तीन क्वेश्चन देखे वो ज्योमेट्री का क्वेश्चन था, है ना। तो पहला तो आपको कैली हैमिल्टन थियरम को वेरीफाई करना है और इसके लिए दस अंक मिलेंगे यदि वेरीफाई करते हैं तो। जो दूसरा क्वेश्चन जो दूसरा है उसमें A power n equal A power n minus two plus A square minus one A square minus I आपको शो करना है और इसकी जो रैंक है n greater than equal to three.
मतलब तीन आर्डर से अधिक के लिए है। और आपको क्या करना है, where I is identity matrix है आर्डर थ्री का, और आपको ए पावर फोर्टी भी निकालना है और इसके लिए भी दस अंक है। चलिए थ्री बी का जो थ्री तीसरे का बी है और जो थ्री का ए है वो आपको मैट्रिक्स वाला, मैट्रिक्स वाले चैप्टर का प्रॉब्लम है, ठीक है। इसका थ्री का बी है, justify whether zero zero is an extreme point for the function f x equal f x y equal to x power four minus three x square y plus y square. तो आपको जस्टिफाई करना है कि जो जीरो जीरो है इस फंक्शन का एक्सट्रीम पॉइंट है, ठीक है, तो इसका आपको ध्यान देना है। यदि हम बात करें और इसके लिए आपको क्या मिलेंगे, पंद्रह अंक मिलेंगे। और जो तीसरे का जो ए है तो इसमें देखिए फर्स्ट और सेकंड करके दिया है, तो पहले के लिए भी दस अंक है और आपके लिए दूसरे जो दूसरा क्वेश्चन है उसके लिए भी क्या है, दस अंक। और जो तीसरे का जो बी क्वेश्चन है आप समझ ही पा रहे हैं, ये कैलकुलस का क्वेश्चन है, है ना, कहाँ क्वेश्चन है, कैलकुलस वाला जो चैप्टर है उसका क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब हम तीसरे का सी देख लेते हैं। Find the equation of the sphere through the circle in the following two cases. तो आपको उस स्फीयर का इक्वेशन निकालना है, है ना, जो इस गोले से, sorry, equation of the sphere through the circle, है ना, जो इस सर, आ, मतलब कि वृत्त से होकर जाता है। और वृत्त क्या है, एक्स स्क्वायर, मतलब सर्किल क्या है, एक्स स्क्वायर। आपको उस स्फीयर का इक्वेशन निकालना है जो इस सर्किल से होकर जाता है। सर्किल क्या है, x square plus y square plus z square minus four x minus six y plus two z minus sixteen equal zero and three x plus y plus three z minus four equal zero. इन दो केसों में पहला क्या है कि आ, पहला जो केस है वो the point one zero minus three lies on the sphere, ये जो पॉइंट है वन जीरो माइनस थ्री ये स्फीयर पर लाई करता है, ठीक है। इस पर आपको स्फीयर का इक्वेशन निकालना है इसके लिए। और सेकंड है जो सर्किल आपको दिया है ऊपर, ये जो क्वेश्चन दिया है ये स्फीयर का ग्रेट सर्किल है, तो उसके लिए, और इसके लिए क्या है, पंद्रह अंक आपको निर्धारित है, ठीक है। तो इसका आप ध्यान दीजिएगा भाई टू थ्री सी का, और ये ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, ठीक है, जो जियोमेट्री ज्योमेट्री वाला जो टॉपिक है आपके सिलेबस में, है ना, ऑफ ऑप्शनल में, वहाँ का क्वेश्चन है। इसके बाद चौथे का हम ए देख लेते हैं। Find the rank of the matrix. ये जो मैट्रिक्स है आपको इसका रैंक निकालना है किस फॉर्म से, reducing it to row reduce echelon form, ठीक है। पहले आप इसे इकेलन फॉर्म में रिड्यूस करिए और इसके बाद आपको निकालना है, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स आप देखिए। इसके बाद चौथे का जो भी क्वेश्चन है, trace the curve y square x square minus one equal to x minus one, y square into x square minus one equal to x minus one. तो ये जो कर्व है इसको आपको ट्रेस करना है, है ना, और इसके लिए बीस अंक निर्धारित है, है ना, इसका ध्यान दीजिएगा। और कर्व ट्रेसिंग थोड़ा सा एक दो पेज में होगा, है ना, तो इसके लिए बीस अंक आपको मिलेंगे। यदि फोर सी की प्रॉब्लम देखें तो prove that the locus of the line which meets the lines y equal m x z equal c y equal minus x और sorry y equal minus m x z equal minus c and the circle x square plus y square equal a square z equal zero is, है ना। तो आपको क्या करना है, आपको सिद्ध करना है कि उस लाइन का लोकस क्या है जो है ना इस लाइन को मिलती है, और यहाँ इस लाइन लाइन का इक्वेशन दिया है और इस सर्किल को भी मिलती है, है ना, सर्किल मिलती है और उस लाइन का लोकस क्या है, यहाँ C square M square C Y minus M Z X का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको प्रूव करना, ये भी ज्योमेट्रिक प्रॉब्लम है। चलिए फाइव का जो ए देख लेते हैं। Obtain the solution of the initial value problem d d x of y minus two x y equal to y zero equal one in the form y equal e power x square into one plus under root pi E R F F x, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, तो ये आपको सॉल्व करना है। इसके बाद हम लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का देखिए, जो फाइव बी जो प्रॉब्लम दिख रहा है आपको, ये लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का है। तो आपको दिया है given that Laplace transformation of F T P equal F P, so that integration of 0 to infinite f t by t dt equal integration of 0 to infinite fx dx. Hence, uh, evaluate the integral integration of 0 to infinite e power minus t minus e power minus 3t by t dt. तो आपको दिखाना है कि आपको दिया गया है Laplace transformation L F T equal F P, आपको दिखाना है कि ये जो F T by D T है इसे एफ एक्स में है ना बदलना कर आपको दिखाना है। इसके बाद ये जो इंटीग्रल है इसका आपको वैल्यू भी निकालना है। और ये कितने अंक का है, दस अंक का कैलकुलस वाला प्रॉब्लम है और इसके लिए दस अंक। और ये जो फाइव सी का जो प्रॉब्लम है ये इस, ये स्टेटिक्स का प्रॉब्लम दिख रहा है, है ना। तो स्टेटिक्स का प्रॉब्लम इसमें दिया है कि एक बेलन है जिसका अर्धव्यास ए है, एक जनरेटिंग लाइन के अलोंग क्या करता है कि एक ऊर्ध्वाधर दीवार को स्पर्श किया हुआ है। ऊर्ध्वाधर दीवार मतलब वर्टिकल वॉल को है क्या कर रहा है, टच कर रहा है। और इसका जो बेलन का जो एक्सिस है, मतलब कि सिलेंडर का जो एक्सिस है वो कांस्टेंट है, मतलब स्थिर है, ठीक है। इसके बाद लंबाई एल और भार डब्लू के एक समान, मतलब एक डंडा जिसकी लंबाई एल और भार जो वेट है डब्लू है, ये वर्टिकल से 45 एंगल का कोण बनाते हुए अपने सिरों की दीवार सहारे तथा बेलन पर टिकाए हुए हैं, मतलब दीवार पर और बेलन पर क्या हुआ है, टिकाए हुए हैं। और इसका जो घर्षण बल है वो क्या है, नगण्य है। तो आपको ये दिखाना है कि A by L equal under root five plus five by four under root two, ठीक है। तो ये स्टेटिक्स का प्रॉब्लम है, है ना। Find the reaction of the cylinder and wall, और इसका जो सिलेंडर और वाल का जो रिएक्शन है वो भी आपको फाइंड आउट करना है। और तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, है ना। फाइव का जो डी, इसमें क्या बोला है कि ये डायनेमिक्स का क्वेश्चन है, है ना। जो फाइव का डी दिख रहा है ये डायनेमिक्स का दिख रहा है। A particle is moving under simple harmonic motion of period T about a centre O, मतलब ये पार्टिकल है जो सेंटर ओ के अलोंग क्या करता है, मूव कर रहा है, है ना। किस में, सिंपल हार्मोनिक मोशन में, जिसका पीरियड टी है। आपको ये दिखाना है, मतलब कि आगे देखते हैं, it passes through the point, और ये पॉइंट पी से पास होता है जिसकी वेलोसिटी we है along the direction O P, O P के अलोंग क्या है, इसकी वेलोसिटी we है, और O P equal small P.
इसके बाद क्या बोला है कि फाइंड द टाइम, आपको टाइम निकालना है that elapses before the particle returns to the point, मतलब कि पॉइंट पी से तक वापस आने के से पहले, है ना, आपको क्या करना है, इसका टाइम फाइंड आउट करना है दैट इलैप्स, है ना। What will be the value of P, P का वैल्यू क्या होगा जब when the elapse time is T by two, जब इलैप्स टाइम क्या है टी बाई टू है तो इसका पी का वैल्यू क्या होगा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फाइव का जो सी है, इसमें लिखा है कि if vector equal sine theta I cap plus cos theta J cap plus theta K cap, vector B equal cos theta I minus sine theta J cap minus three K cap, vector C equal to I cap plus three J cap minus three K cap, then find the value of the derivative of the vector function vector A cross vector B cross vector C with respect to T at theta equal pi by two and theta equal pi, है ना। तो ये आपको निकालना है और ये क्या है वो वेक्टर वाला प्रॉब्लम है, वेक्टर का, है ना, तो इसका ध्यान दें। इसका जो छठे ए का है सॉल्व द डिफरेंशियल इक्वेशन, ये जो इक्वेशन दिया है इसे आपको सॉल्व करना है और ये आपका डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है, है ना। D three D x cube of Y minus three D two D x square of Y plus four D D x of Y minus two Y equal e power x plus cos c x, और इसके लिए पंद्रह अंक मिलेंगे, है ना, मतलब पंद्रह मार्क्स। इसके बाद ये जो क्वेश्चन दिख रहा है छठे का भी, ये भी क्या है डायनेमिक्स का क्वेश्चन है, तो इसे आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन क्या दिया है कि when a particle is projected from a point O on the sea level with the velocity v and angle of projection theta with the horizon in a vertical plane, its horizontal range is R1. If it is further projected from a point O2 which is vertically above O1 at a height h in the same vertical plane with the same velocity v and, and same angle theta with the horizon, its horizontal range is R2. Prove that R2 greater than R1 and R2 minus R1 S2 R1 is equal to, है ना। तो ये भी क्या है आपके डायनेमिक्स का जो वो वाला जो प्रॉब्लम है वहाँ से, और इसके लिए भी है ना आपको पंद्रह अंक मिलेंगे, है ना, पंद्रह निर्धारित है। इसके बाद जो छठे का जो सी है, आप देख पा रहे हैं कि ये डबल इंटीग्रल वाला प्रॉब्लम है, है ना। इवैल्यूएट द इंटीग्रेशन, ये इस इंटीग्रेशन का आपको क्या करना है, इवैल्यूएट करना है, जहाँ यस क्या है कि upper part of the surface, है ना। और ये जो क्वेश्चन दिया है four x square plus four y square plus four Z square equal one about the plane z equal zero and the bounded by the X Y plane, और ये एक्स वाई प्लेन द्वारा क्या बाउंड है। आपको गॉस डाइवर्जेंस थियरम भी क्या करना है, वेरीफाई करना है, इसका ध्यान दीजिए। गॉस डाइवर्जेंस थियरम आप वेक्टर वाला चैप्टर में पढ़े होंगे और ये बीस अंक का है, ठीक है। और गॉस डाइवर्जेंस वास्तव में थोड़ा सा आपको बड़ा हल करना पड़ेगा। इसके बाद सातवें ए का जो फर्स्ट है, find the solution of the differential equation d d x of y equal minus three x y cube plus two y three x square plus y square plus eight e power four y, और ये डिफरेंशियल इक्वेशन का प्रॉब्लम दिख रहा है, है ना। और ये क्या है, दस अंक का है, है ना, कितने अंक का है, दस अंक का है, और इसे आपको सॉल्व करना है।
तो चलिए अब हम सातवें का जो ए का जो सेकंड प्रॉब्लम है हम उसे देख लेते हैं। इसमें क्या है कि reduce the equation x square p square plus y two x plus y p plus y square को ज़ीरो टू क्लेरेट्स फॉर्म में रिड्यूस करना है। इसके बाद by the substitution y equal u and x y equal v, ये रिड्यूस मतलब ये पुट करके सब्सटीट्यूट करके आ, करके आपको क्लेरेट फॉर्म में क्या करना है, रिड्यूस करना है। इसके बाद इस इक्वेशन का को सॉल्व करना है और ये दिखाना है कि y plus four x equal zero is a singular solution of the differential equation, और ये क्या है इसका डिफरेंशियल इक्वेशन का सिंगुलर सॉल्यूशन है। ये आप जब लेजेंडरी या बेसल वाला जो चैप्टर है वो पढ़ रहे होंगे तब आपको, तब आप क्लेरेट्स फॉर्म वाला भी पढ़े होंगे, है ना। तो ये भी क्या है, कैलकुलस का क्वेश्चन है। इसके बाद जो नेक्स्ट है आप देख पा रहे हैं ये भी आपका स्टेटिक्स का क्वेश्चन दिख रहा है, है ना, कि a solid hemisphere is supported by string fixed. ये सॉलिड हेमिस्फीयर क्या है, सपोर्ट किया गया, सपोर्ट किया गया है किसके द्वारा, एक स्ट्रिंग, देखिए स्ट्रिंग द्वारा, जो क्या है एक मतलब कि एक रिम है उसके एक पॉइंट से क्या है इसे फिक्स किया गया है, and to a point on smooth vertical wall. और ये क्या किया गया है कि आ, सीधी बात है कि ये क्या है स्टेटिक्स का क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं। तो हम यदि सातवें का जो सी प्रॉब्लम है ये देखें तो ये भी आपका क्या है कि स्टेटिक्स का क्वेश्चन है, है ना। तो एक वक्र है जिसकी स्पर्श रेखा है ना, एक कर्व है जिसके टेंजेंट एक कास्टेट एंगल बनाता है फिक्स लाइन के साथ, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं स्टेज, और पंद्रह अंक है। इसके बाद जो आठवें का जो ए है, एट का ए है ना, ये लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का आप देख ही पा रहे हैं, solve the differential following initial value problem by using Laplace transformation technique का इस्तेमाल करके इसे सॉल्व करना है, जहां y equal zero, y dash equal y dash zero equal zero and f t is a given function of t. F t क्या है, टी का फंक्शन है। और ये इस जो डिफरेंशियल इक्वेशन है d two d t square of y minus four d d t of y plus three y t equal I f t, इसे आपको सॉल्व करना है और इसके लिए आपको पंद्रह अंक निर्धारित है, है ना। कितने निर्धारित है, पंद्रह अंक निर्धारित है। और सातवें का सी आप देख पा रहे हैं वो भी स्टेटिक्स वगैरह का क्वेश्चन है और उसके लिए क्या है पंद्रह अंक निर्धारित है, ठीक है। ठीक है, तो अब आठवें का जो बी वाला ये जो क्वेश्चन है ये क्या है, डायनेमिक्स का क्वेश्चन है, तो इसे भी आप देख लेंगे, है ना, कि एक a particle is projected from an apse at a distance under root c from the centre of the force with the velocity under root, मतलब वेलोसिटी वगैरह दिया है two lambda by three c cube and और डिस्टेंस दिया अंडर रूट सी, है ना। तो ये क्या करना, मूव कर रहा है सेंटर एक एक्सीलरेशन द्वारा, centre acceleration lambda r power five minus c square r. Find the path of the motion of the particle, है ना। तो इस पार्टिकल का जो मोशन है इसका पाथ आपको निकालना है, क्या होगा। आ, इसके बाद क्या बोला है कि will that be the curve, क्या यही कर्व है, एक्स पावर मतलब जो इसका पार्टिकल का जो पाथ है उस वो कर्व क्या यही है x power four plus y power four equal c power four. इसके बाद जो आठवें का सी प्रॉब्लम है तो इसे आप देख पा रहे हैं कि आ, ये आपका आ, जो प्रॉब्लम है क्रॉस प्रोडक्ट है डॉट प्रोडक्ट है ना, उसी से कर्ल वाला जो कर्ल डाइवर्जेंस वगैरह आप सब पढ़े होंगे तो उस वही वैल्यू वहीं से एक क्वेश्चन लिया गया है। और ये क्या है, ये भी फिफ्टीन क्वेश्चन का है। For scalar point function phi, आपको स्केलर पॉइंट फंक्शन दिया है और vector point function vector F दिया है। आपको प्रूव करना है कि ये जो आइडेंटिटी है delta dot phi vector F equal delta phi dot vector F plus phi delta dot vector F. इसके बाद find the value of delta dot F R by R vector R and then verify stated identity. और आपको क्या करना है, ये जो स्टेट जो आइडेंटिटी है इसे भी आपको क्या करना है, वेरीफाई करना है और इसके लिए आपको पंद्रह अंक निर्धारित है। ठीक है, तो हम उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप सबको समझ में आया है होगा। ये समझ में आया प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Okay, thank you, thank you so much for watching, thank you.